देखिए मैं यादव जाती से बिलोग करता हूँ और मैं किसी भी जाती या धरम को छोटा या बड़ा नहीं मानता लेकिन दुनिया में कुछ बद्दिमाग लोग ये सोचते हैं कि यादव है क्या तो आज मैं उन्हें इस वीडियो के मात्यम से यादव के असली पहचान बताना चाहता हूँ यादव वह बबर शेर है जहां भी दाड़ता है सब की फाड़ता है यादव से जलने वाले जल जल के काले हो गए उनकी भेन हमारी फैन वो हमारे साले हो गए हम यदूवनसी हैं हमारी पहुंस दिली से लेकर कबरिस्तान तक है अवाज दिली तक जाती है और दुस्मन कबरिस्तान तक हम अहीर है प्यार से मांगलो तो जान भी आजरवना तलवारों से इत्यास लिखना हमारी परमपरा है माना की तेरी एक अवासे बीड हो जाते है लेकिन हम भी यादब हैं हमारी एक दाड़ से पूरी बीड बिखर जाती है तेवर तो हम बक्ताने पर दिखाएंगे सहरे तुम खरीद लो हकूमत हम चलाएंगे रास तो हमारा हर जगाप है पसंद करने वालों के दिलो मार ना पसंद करने वालों के दिमाग में छेड नमत फार देंगे लोग तो मुर्दों को काड़ते हम यादब है जिंदों को काड़ देंगे लोड करके राईफल जब जीप पे सबार होते बांद सबा जब गवरू तयार होते देखती ये دुनिया चचत पे चड़कर कहती काच हम भी यादब होते शेर कभी छुपकर शिकार नहीं करते उस दिल कभी खुलकर बार नहीं करते अरे हम तो योदाई आदब गौम के मरे के भी हर सुईकार नहीं करते चोड़ी चाती भी रोकी असली जाती अही रोकी जंगल में शेर से और सहर में यादब से बचके रहना क्योंकि शेर तो सिर्फ फारते मगर यादब बीच रास्ते में जिंदा गारते हैं यादब हाथ किसी का ठाम कर छोड़ते नहीं वादा किसी से करें तो तोड़ते नहीं अकर तोड़ते कोई दिली यादब का तो यादब बिना पैर तोड़ते नहीं ऐसा कोई सेर नहीं जहां यादब का कहर नहीं और एक बात और बता दूँ आपको ऐसी कोई गली नहीं जहां यादब की चली नहीं हम यादब हैं यादब मारते कम है घसीट से जादा है यादब को जुका दे ऐसा कोई माई कालाल पैदा नहीं हुआ क्योंकि हम उस बंस गें जिसने गोबर्दन परवत को भी अपनी उगली पर उठा लिया था वस दुसमन ही तो हम चीटी से भी नहीं करते लेकिन बीच हम आया तो शेर भी नहीं छोड़ते लोग अकसर उस जगह जाते हैं जहां इत्यास होते हैं हम जहां जाते हैं वहां इत्यास बन जाते हैं जमीन की गीमत और यादव की हमत कभी कम नहीं हो सकती क्योंकि दिल तो आशिक तोड़ते हैं यादव तो हटियां तोड़ते हैं कोशिश तो सब करते हैं पर सब के सर पर ताज नहीं होता दौलत तो सब के पास पर यादव वाला अंदाज नहीं होता थोड़ी साथ कि हमें भी सिकादे मुरली वाले इतना खुंकार और खतरनाक बना दिया कि जंगल से भी गुजरते हैं तो शेरों की भी धड़कने बंद हो जाती हैं बुजल यह दूवन सी नहीं जो पीछे से बार करते हैं यादव तो वो हैं ये शेरों को भी जगा कर शिकार करते हैं इजद दोगे तो इजद पाओगे वरना हम यादव के वहां का बाल भी नहीं उखार पाओगे जब मैं सर्दियों में कमीज में निकलता हूं तो लोग कहते हैं सिंगम यादव के ठंड नहीं लगती हम यदू वंसीयो की एंट्री हमारी आने से नहीं, हमारे जलने वाली लोगों के बॉंखने से पता चलती है, जितने दिन भॉंखनाए भॉंखने दूंगा, जिस दिन मेरे याद भाई पात उठाया, साले उसी दिन ठॉंख दूंगा, जलने लगा जमाना सारा, क्योंकि चलने लगा नाम हमारा, दुस्मनों की आँखों में आया डर का साया, शेर भी इस धार से घबराया, जब इस धर्दी पर यदूबन से भी रिसिंग अम्यादब आया, ना घुमाने के लिए कार चाहिए, ना गले के लिए हार चाहिए, भगवत गीता में भगवान स्री कृष्ण है, बहुत बड़ी बात कही है, जीबन के उद्दार के लिए केवल यादब का साथ चाहिए, और कात में रहके बात करना बेटा, क्योंकि जो यादब से अटकते हैं, वो समसान में बटकते हैं, डर फैला दू अपने नाम का, मैं बखतू सिरी राम का, एक बार नहीं सो बार नह लाशों के खेरों पर चड़तरी सही, लेकिन मंदिर वहीं बनाएंगे, जाग उठो यादब के लाला, राम मंदिर बनाना है, जैसे जली ती लंका वैसे पाकिस्तान जलाना है, हमें क्या धराएगा मौत का मंजर, हम तो खुदी दाहर देते हैं, हम वो यादब हैं जो खेल मेरे से मिलने के लिए, किसी ने का लोहा है हम, किसी ने का फॉलाद है, मा कसम, मा भगदर मच गई, जब हमने कहा यादब है हम, गड़ी निकटाई बंदू, फिर से धरम युद्ध होगा, अग लगा दो उस घर को, जो यादब के बिरुद होगा, जैसा कि सुनने में आता ह यादब की जन संग्या बहुत कम आती दिखती है, ये प्रकर्दी का नियम है, अधी शेरों की शंग्या बढ़ा दी जाये तो बागी प्रजातियां खत्रे में आ जाएंगे, ये थी जिन्दम यादब के विचार, और हम मिलते हैं एक ब्रेक के बाद,